Ram Ram, जय हिंद। आज बात करेंगे कि पेट अगर नहीं साफ़ हो रहा है तो कैसे साफ़ होने लगेगा, उसका अचूक तरीका क्या है। क्योंकि आजकल Digestion की प्रॉब्लम हर दूसरे आदमी को है और सुबह प्रॉब्लम सबको हो रही है आजकल, बता नहीं पा रहा है कोई, लेकिन दिक्कत तो सबको हो ही रही है। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले एक हम अपना यार नेचुरल स्टेमिना बूस्टर बनाते हैं जो कि 1500 रुपये का मिलता है। सामने नंबर आ रहा है, इस पर आप पेमेंट करके 1500 रुपये वो अपने घर पे मंगा सकते हो, जिसमें कि आपको सब आयुर्वेद देखने को मिलेंगे, हर कैटेगरी का आयुर्वेद, हर ड्राई फ्रूट्स, हर तरीके के सीड्स, सब कुछ आपको उसमें मिलेगा। ठीक है, तो ये आप मंगा सकते हो और इससे Digestion की प्रॉब्लम भी बहुत हद तक आप सॉल्व कर सकते हो। लेकिन ध्यान रहे, पेमेंट आपको पहले करना पड़ेगा। पेमेंट करने के बाद पेमेंट का स्क्रीनशॉट और पेमेंट के लिए अपना मतलब वो जो प्रोडक्ट कहाँ पहुँचाना है वो एड्रेस ज़रूर भेज देना। ठीक है, पेट साफ़ करने के लिए हम बेसिक सी चीज़ें बताएंगे, उनको अगर फॉलो कर लेते हो तो पेट में उतनी प्रॉब्लम होगी नहीं। सबसे पहली चीज़ तो हम यही कहेंगे कि शुगर और फास्ट फूड को, जंक फूड को, ऑयली फूड को आपको बहुत हद तक लिमिट करना पड़ेगा। अगर इनको कम नहीं करोगे या इनको बंद नहीं करोगे तो बाकी की चीज़ें हम जितनी बता रहे हैं वो बिल्कुल इफेक्टिव होंगी नहीं। तो पहला काम तो ये है, इन चीज़ों को थोड़ा सा लिमिट करो, हफ्ते में या तो एक दिन डिसाइड कर लो। ठीक है, दूसरा तरीका क्या है कि आप दिन में कम से कम 4 लीटर पानी तो ज़रूर पियो। ठीक है, पानी जो होता है वो आपकी गट को बहुत हेल्दी रखता है, पूरी बॉडी को ही हेल्दी रखता है। जो आपका बाउल मूवमेंट है वो बहुत अच्छा कर देता है, जिससे फ्लश आउट सुबह होने में आसानी होती है, ठीक है, करने में आसानी होती है। तो 4 लीटर पानी एक टारगेट सेट कर लो कि डेली 4 लीटर हम पानी पियेंगे ही पियेंगे। ठीक है, तीसरी चीज़ हमें यहाँ पे क्या करनी है, सुबह जब उठते हो, ठीक है, तो एक प्रक्रिया होती है, एक योगासन होता है मलासन, वो कर सकते हो। ठीक है, बेसिकली मलासन जो अगर आपके यहाँ इंडियन टॉयलेट है, जो हम बचपन से जहाँ होते आ रहे हैं, अगर वो है तो इस आसन की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके यहाँ वेस्टर्न टॉयलेट्स हैं तो फिर आपको ये करने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि वहाँ पे उस पोस्चर पे हम नहीं बैठ पाते हैं। तो दूसरी चीज़, तीसरी चीज़ यही है, मलासन प्रक्रिया या फिर आप इंडियन टॉयलेट का यूज़ करो। ठीक है, चौथी चीज़ अगर हम यहाँ पे बात करेंगे तो वो क्या है, वो है सेब का सिरका, जिसको बोलते हैं एप्पल साइडर विनेगर। बहुत अच्छा होता है बाउल मूवमेंट के लिए, बहुत इफेक्टिव होता है। अब इसको करना क्या है, सुबह जैसे उठते हो 2 चम्मच एप्पल साइडर विनेगर गर्म पानी के साथ लेना है और आपके सारा जो भी बॉडी में अंदर है मटेरियल वो सब फ्लश आउट हो जाएगा। ठीक है, एप्पल साइडर विनेगर। इन सारे जो भी हम चीज़ें इनमें बताएंगे उनके डिस्क्रिप्शन में लिंक हम जरूर दे देंगे, टेंशन बिल्कुल भी मत लेना। ठीक है, चलो आगे हम बात करते हैं। कोशिश ये करो कि जो सब्जियां हैं और जो फ्रूट्स हैं, खासकर ऐसे फ्रूट जिनमें कि रेशेदार फ्रूट होते हैं, ठीक है, उनको अपनी डाइट में शामिल करो। सब्जियां जितना हो सके बॉयल, यानी कि कच्ची चबा रहे हो नहीं, हल्की बॉयल सब्जियां भी आप खा सकते हो एक मील में और एक फ्रूट डेली बेसिस पे। ये भी पेट साफ करने में बहुत हेल्प करेगा। ठीक है, आखिरी में अगर हम लास्ट बात करें तो एक चीज़ ये है कि जब आप रात में सोने जाते हो उसके पहले एक गिलास गर्म दूध कंपलसरी कर दो डेली का, एक गिलास गर्म दूध जिसके साथ आधा चम्मच अश्वगंधा, या फिर अगर आप हमारा स्टेमिना बूस्टर यूज़ कर रहे हो तो एक चम्मच स्टेमिना बूस्टर। इससे होगा क्या, ये आपको सबसे पहली बात तो नींद बढ़िया देगा, और जब नींद आपकी अच्छी होगी तो सुबह आप फ्रेश होने जाओगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। और दूसरी चीज़ ये है, ये जो आयुर्वेदिक प्रोडक्ट होते हैं ये हमारे बाउल मूवमेंट के लिए भी अच्छे होते हैं, तो इसको आप को लेना है रात में सोने के पहले। आखिरी में एक चीज़ और हम बता देते हैं, जो भी चीज़ आपके पचने में प्रॉब्लम कर रही, क्रिएट कर रही है, उसको इग्नोर मार दो। अब होता क्या है कि हमें पसंद तो है लेकिन पचा पा नहीं रहे, लेकिन फिर भी हम खाएंगे, तो वो चीज़ें समझनी पड़ेगी। जो चीज़ नहीं पचा पा रहे हो उसको छोड़ दो। जैसे कि चना बहुत से लोग नहीं डाइजेस्ट कर पाते हैं, कोई ज़रूरत नहीं खाने की, उसकी जगह दूसरी चीज़ चालू कर दो। कुछ लोगों को गेहूं की रोटी नहीं पचा पाते वो ग्लूटन की वजह से, आप ज्वार बाजरा जो मोटा अनाज होता है उसको लेना चालू कर दो, ठीक है। ये चीज़ें करनी पड़ेगी, वरना लाइफ टाइम इस प्रोसेस से गुजरोगे और लाइफ टाइम दवाई खाओगे, कुछ असर नहीं होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद।